अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 1.6 स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसका क्वेश्चन नंबर वन देखें। In a general election candidate A got 695,627 votes and candidate B got 478,259. How more votes did candidate A get than candidate B? Election होने में कैंडिडेट ए ने जो वोट गेन किए वो बताए हुए हैं और कैंडिडेट बी ने जो वोट गेन किए वो बताए हैं और पूछा है कि इसमें से कैंडिडेट बी ने कैंडिडेट ए से कितने ज़्यादा वोट गेन किए, कितने ज़्यादा वोट हासिल किए वो बताएं। क्लास इसको आप सॉल्व करने के लिए अपनी कॉपीज़ पे एक्सरसाइज 1.6 लिखकर क्वेश्चन नंबर वन लिखोगे, आगे लिखोगे सोल्यूशन इसका। ए गॉट यानी ए ने कितने वोट गेन किए, आगे उसके वोट लिख दिए। नेक्स्ट आप लिखोगे बी गॉट, बी ने कितने वोट गेन किए। अब आपको पता है कि हमें ये बताने के लिए कि किसने कितने ज़्यादा हासिल किए हमें माइनस करना पड़ेगा। हम लिखेंगे ए गॉट मोर, ए ने इतने ज़्यादा हासिल किए, माइनस करेंगे। ए वाले में से बी वाले को माइनस करेंगे। आप वंस वाली प्लेस वैल्यू से हमेशा राइट साइड से अपना माइनस करना स्टार्ट करोगे। ऊपर सेवन है, नीचे नाइन है, माइनस नहीं हो सकता। टू से वन उसको कैरी दिया, सेवनटीन बन गया और यहाँ पे टू को काट के हमने वन लिख दिया ऊपर। सेवनटीन में से नाइन माइनस करके एट आया। अब यहाँ पे टू में से वन दे के वन बच गया था, नीचे फिर से फाइव आ गया है, तो हम नहीं कर सकते इसको माइनस। सिक्स में से वन कैरी देंगे, यहाँ पे फाइव रह जाएगा, ये बन जाएगा इलेवन। इलेवन में से फाइव माइनस किया सिक्स। अब यहाँ फाइव है, फाइव में से टू माइनस किया थ्री। आगे है हमारा डिजिट फाइव, उसके नीचे एट है। नाइन में से एट उसको वन कैरी दिया, फिफ्टीन बन गए, यहाँ रह गया एट। फिफ्टीन में से एट माइनस किया सेवन, एट में से सेवन माइनस किया वन, सिक्स में से फोर माइनस किया टू। हमारा फाइनल आंसर आया two hundred seventeen thousand three hundred sixty eight. आप अपनी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टू देखें। Suhail bought a new car for rupees five hundred sixty seven thousand one hundred nine and sold it for rupees eight hundred ninety three thousand. What is the difference of this amount? Suhail ने गाड़ी ली, उसकी कीमत बताई हुई है और जितने की बेच दी वो भी बताया है और पूछा है कि इस अमाउंट में डिफरेंस क्या है।
सॉल्व करने के लिए आप अपनी कॉपीज़ पे क्वेश्चन नंबर टू लिखोगे, सॉल्व लिखोगे, ऊपर लिखोगे सोल्ड फॉर, कितने की बेची। वो देख के डिजिट पता चल रहा है कि जितने की बेची है वो अमाउंट बड़ी है और जितने की ख़रीदी थी वो छोटी है। माइनस करेंगे हम, ऊपर सारे डिजिट ज़ीरो हैं, थ्री में से हम कैरी देना शुरू करेंगे। ये टेन बना, फिर अगले ज़ीरो को कैरी दिया, ये यहाँ नाइन रह गया, अगले ज़ीरो को वन दिया, यहाँ नाइन रह गया। अब टेन में से नाइन माइनस किया, वन आया। इस नाइन में से ज़ीरो माइनस किया, नाइन आया। नाइन में से वन माइनस किया, एट आया। यहाँ पे टू रह गया था, इसमें से सेवन माइनस नहीं हो सकता। नाइन में से वन कैरी लेंगे, ट्वेल्व बनेगा। ट्वेल्व में से सेवन माइनस किया तो फोर, एट में से सिक्स माइनस किया तो टू, और एट में से लास्ट में फाइव माइनस किया तो थ्री। यानी कीमत जितने की ख़रीदी थी, जितने की बेची थी, इसमें डिफरेंस है three hundred twenty five thousand eight hundred ninety one. अपनी बुक के आप नेक्स्ट पेज पे क्वेश्चन नंबर थ्री देखें। The General Post Office of Lahore delivered eight hundred thirty thousand nine hundred sixty letters in the month of January and four hundred fifty six thousand eight hundred thirty in the month of February. How many more letters did it deliver in January than February? जनवरी में फरवरी से ज़्यादा उसने कितने लेटर डिलीवर किए हैं वो हमने बताना है। आप अपनी कॉपीज़ पे क्वेश्चन नंबर थ्री लिखकर इसका सोल्यूशन करोगे। जनवरी में जो लेटर पोस्ट किए गए हैं वो लिखोगे और जितने फरवरी में पोस्ट किए गए हैं, डिलीवर किए गए हैं वो लिखोगे और नीचे लिखोगे मोर, मतलब कितने ज़्यादा डिलीवर किए गए, माइनस करोगे। पहले वंस की प्लेस पे ज़ीरोज़ हैं तो ज़ीरो ही रहेगा। सिक्स में से थ्री माइनस किया थ्री, नाइन में से एट माइनस किया वन। नेक्स्ट है हमारा ज़ीरो, उसमें से सिक्स नहीं माइनस हो सकता। थ्री में से हम वन दे देंगे इसको कैरी के तौर पे, तो ये टेन बन गया। यहाँ पे रह गया थ्री की जगह पे टू। टेन में से सिक्स माइनस किया फोर। अब इस टू को कैरी चाहिए क्योंकि नीचे फाइव है, ये छोटा हो गया है, माइनस नहीं हो सकता। एट में से हम वन उसको देंगे, एट को काट के सेवन लिख देंगे। ट्वेल्व में से फाइव माइनस किया सेवन और सेवन में से फोर लास्ट पे माइनस किया तो थ्री। यानी कितने ज़्यादा लेटर डिलीवर किए गए हैं जनवरी में फरवरी की निस्बत, three hundred seventy four thousand one hundred thirty. आज हमने इसके पहले तीन सवाल किए हैं क्लास फोर क्लास। आज नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं वो आप खुद करोगे, वो आपका होमवर्क है। इसी तरह इसकी शॉर्ट स्टेटमेंट्स बनाकर। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, इंशाल्लाह आगे हम कल करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।